Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों, बिटकॉइन जो है वो वापस करेक्ट हो रहा है और अगेन ये कुछ नया नहीं है क्योंकि हमने कल के वीडियो में ही डिस्कस किया था कि यार देखो अभी जो कमिंग वीक है ना उसमें सब लोग छुट्टी मना के वापस आने वाले हैं, राइट। और जब वो छुट्टी मना के वापस आएंगे करंट मार्केट का हाल देखेंगे और दूसरा वो टैक्स हार्वेस्टिंग वाले वजह से भी ज्यादा मूवमेंट हमें बिटकॉइन में नहीं दिखने वाली है। तो ये जो साइडवेज एक्शन है ना ये ऐसे ही चलने वाला है, ये कोई ऐसा मेजर डंप नहीं है जिसे देख के तुम घबरा जाओ, ओके। और इसके अलावा ढेर सारी, इनफैक्ट ढेर सारी और बुलिश न्यूज है जो लाइंड अप है, जो ये कंफर्म कर रही है कि आने वाले पंद्रह से बीस दिन में बिटकॉइन एक लार्ज मूव ऊपर की तरफ दिखा सकता है, ओके। तो कौन सी न्यूज है वो वो हम जानेंगे आज के इस वीडियो में। बिटकॉइन के अलावा ढेर सारी न्यूज है altcoins के लिए भी, तो वो भी डिस्कस करेंगे। और मेरे भाई आज का हमारा फेवरेट सेक्शन, एक्चुअली हमेशा का हमारा favourite section altcoin of the day Cardano. काफी दिनों से मैं इस टोकन की बात कर रहा हूँ और मेरे भाई इसीलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि बहुत जल्दी इसमें बहुत बड़ा मूव आने वाला है और सैमसंग के साथ इनकी पार्टनरशिप, अगेन ये बहुत बहुत बड़ी न्यूज है। तो चलिए बिना वक्त जाया किए आज का वीडियो जो है वो हम लोग शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चार्ट के साथ। ये चार्ट अगर आप देखते हैं तो अभी हम लोग फियर में हैं। थोड़ी देर बाद, क्योंकि दो घंटे के बाद ये चार्ट अपडेट होने वाला है, तो दो घंटे के बाद आपको ये एक्सट्रीम फियर में दिखेगा और उसकी वो बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है। वो है ये रेड कैंडल जो बहुत डेंजरस लग रही है और जिसको देख के लोग यहाँ डर जाएंगे। बट मेरे भाई तुम्हारे सामने है ये, इसे हम लोग बोलते हैं डबल बॉटम। और ये डबल बॉटम जो है वो बिटकॉइन को फाइनली बॉटम्ड आउट करेगा और यहाँ से बिटकॉइन जो है वो ऊपर की तरफ ही मूव होने वाला है। सो, तुम लोग निश्चिंत रहो। हाँ, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो डेफिनेटली डरेंगे, लेकिन हम यहाँ पे एक्चुअल ट्रेड लेंगे, ओके। तो आज जो हम लोग जो है देखो इथीरियम में ऑलरेडी हम लोग ट्रेड में है, यहाँ हम लोग बिटकॉइन में भी ट्रेड लेंगे और मेरा ट्रेड जो है वो बहुत सिंपल है, ओके। तेरह परसेंट का प्रॉफिट, अगर मैं सही हुआ, गलत हुआ तो मैक्स डेढ़ परसेंट का लॉस। तो तुम देख सकते हो मेरा जो स्टॉप लॉस है वो काफी क्लोज है, ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव, अगर मैं देखूं तो forty five hundred forty five thousand five hundred dollars के आसपास, और profit taking zone fifty two thousand dollars. So भाई बहुत सिंपल है, one one is to thirteen, तो एक परसेंट लॉस और तेरह परसेंट का फायदा। So definitely worth taking a trade, okay. और क्यों मैं बुलिश हूँ ये ट्रेड लेने के लिए, उसके लिए अगर तुम ये न्यूज देखते हो तो ढेर सारे जो बिलियनियर्स है ना, जितने भी बिलियनियर्स हैं सब अब कैश को छोड़ के crypto में आ रहे हैं, क्योंकि सबको पता है कि इन्फ्लेशन क्या करने वाला है। ओके, गोल्ड तुम देख रहे हो ऑलरेडी बैंड बजी हुई है। गोल्ड पहला एक पहला क्या इनफैक्ट एक लौता ऐसा एसेट है जिसने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। बाकी किसी भी एसेट ने नेगेटिव रिटर्न्स नहीं दिए हैं। और बिटकॉइन जो साठ परसेंट ऊपर गया है, तो मेरे भाई वो सिर्फ शुरुआत थी, इस साल एक सौ साठ परसेंट ऊपर जाएगा। ओके, दूसरी बड़ी न्यूज, बिटकॉइन की होल्डिंग जो है वो पब्लिक कंपनीज में बहुत बड़ी है। इनफैक्ट सबसे ज्यादा माइक्रो स्ट्रैटेजीज, उसके अलावा ढेर सारी और ऐसी कंपनीज है जिन्होंने बिटकॉइन जो है वो अपने आ, क्या कहते हैं उसको पोर्टफोलियो में ऐड किया है। ओके, तीसरी बड़ी news, Bitcoin is new gold for millennials millennials. तो मेरे भाई ये और बहुत बड़ी बात है, मिलेनियल्स जो भी आजकल के बच्चे हैं तुम देखो वो सब बिटकॉइन में ज्यादा इंटरेस्टेड है rather than buying a gold. Okay, so again ये बिटकॉइन को बहुत अच्छा खासा पुश देने वाला है। ओके, और जैसा कि कल हम लोगों ने नाइब के बारे में देखा जिनका मानना है कि बिटकॉइन हंड्रेड के डॉलर्स इस साल जाएगा, वैसा ही नेक्सो के को फाउंडर का भी है। अब वो ही बिलीव्स कि वो मिडल ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी टू में होगा, बट मुझे नहीं लगता इतना टाइम लगेगा। हम लोग फेब एंड या मार्च स्टार्टिंग तक बिटकॉइन एक बीस के ऊपर देखेंगे। Okay, so that is my prediction, लेकिन वही है यार, ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है। <laughs> ओके, नेक्स्ट बड़ी न्यूज, बिटकॉइन का जो माइनिंग हैश रेट है ना वो अभी अपने ऑल टाइम हाई पे है। मतलब सब माइनर्स लगे हुए हैं ज्यादा से ज्यादा बिटकॉइन माइन करने के लिए, और ये बिटकॉइन को हर बार बहुत ही स्ट्रॉन्ग पुश देता है, क्योंकि ये भी एक लीडिंग इंडिकेटर है। जब हैश रेट बढ़ता है तो मेरे भाई बिटकॉइन का प्राइस भी हमेशा बढ़ता है। नेक्स्ट बड़ी न्यूज, इटली का सत्तासी बिलियन डॉलर्स का जो बैंक है वो बिटकॉइन ट्रेडिंग ऐड करने जा रहा है, जो अगेन बिटकॉइन और crypto market में बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही बड़ा अमाउंट लेके आने वाला है। सो तैयार हो जाओ यार, जैसा कि मैं तुम्हें बोल रहा हूँ, मार्च स्टार्टिंग या फेब एंड बिटकॉइन एक बीस एक तीस के ऊपर होगा। ओके, अब इसके अलावा अगर तुम कॉइन मार्केट कैप देखते हो तो आज का जो मार्केट है वो डेफिनेटली बिटकॉइन के प्राइस की वजह से वो भी नीचे आया है। तो टू पॉइंट ट्वेंटी, कल two point two six trillion dollars के आसपास से हम लोग। डोमिनेंस बिटकॉइन जा रहा है thirty nine point five percent. Ethereum का डोमिनेंस जो है वो बहुत स्ट्रांग है, और क्यों इथीरियम का डोमिनेंस इतना स्ट्रांग है वो हम लोग डेफिनेटली डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में, क्योंकि एक बहुत जबरदस्त न्यूज है, राइट। हम लोग बहुत से ऐसे वीडियोस देख रहे हैं जिसमें हम लोग ये देखते हैं कि यार ये नेक्स्ट इथीरियम है या ये नेक्स्ट ये है, ये नेक्स्ट वो है, बट मेरे भाई इथीरियम इथीरियम ही है। उसके अलावा जो भी नेक्स्ट आएगा वो डेफिनेटली रहेगा। ओके, लेकिन इथीरियम को तुम हिला नहीं सकते हो। वो क्यों?
वो मैं तुम्हें यहाँ बताता हूँ। एक तो सैमसंग जो है वो N F Ts में घुस गया है, ओके। अब लेकिन N F T का जो मेजर बिजनेस है वो कहाँ है? इथीरियम पे। तुम देखो इथीरियम की N F T market जो है वो तीन बिलियन डॉलर्स सिर्फ सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी टू के कुछ ही दिनों में, कुछ ही मतलब अभी कितने तीन दिन में तीन बिलियन डॉलर्स N F T जो है उसका ट्रांजैक्शन इथीरियम के ऊपर हुआ है। सो, ये तुम्हारे सामने है। जब फंडामेंटल्स इतने स्ट्रांग है तो दस हजार डॉलर्स कहीं नहीं जाने वाला है, ओके। और अगर तुम वही इथीरियम का चार्ट भी देखते हो, स्टिल हमने थर्टी सेवन हंड्रेड पे ट्रेड लिया था, हम लोग अभी भी वो ट्रेड में we are good. मैं अपना स्टॉप लॉस थोड़ा नीचे करूंगा क्योंकि मुझे ये ट्रेड गंवाना नहीं है। मुझे पता है यहाँ से इथीरियम जो है वो बहुत ही जबरदस्त मूव ऊपर की तरफ दिखाने वाला है, ओके। अब इथीरियम के जो को फाउंडर है, ओके, उनको इथीरियम तो पसंद ही है, अभी उन्होंने इथीरियम बनाया है, लेकिन उसके अलावा उन्हें ज़ीकैश, टीज़ोस दोनों टोकन्स जो है वो बहुत ही जबरदस्त लगते हैं। सो आप देख सकते हो यहाँ उनका ट्वीट। तो मेरे भाई ये बहुत एक्चुअली टेज़ोस तो मैं हमेशा से बोल रहा हूँ बहुत जबरदस्त प्रोजेक्ट है, इसके ऊपर हम लोगों ने एक वीडियो भी बनाया है, तो मेक श्योर वो वीडियो देखो। ये टोकन भी इजीली पचास डॉलर जो है वो टच कर सकता है। ज़ीकैश थोड़ा प्राइवेसी कॉइन है तो मैं उसमें थोड़ा हेजिटेंट हूँ, बट टेज़ोस डेफिनेटली ये बहुत जबरदस्त टोकन है, ओके। इसके अलावा नेक्स्ट न्यूज अगर तुम देखोगे तो मोजिला फाउंडेशन जो है, फायरफॉक्स का आपने नाम सुना होगा, वो DOGE कॉइन एक्सेप्ट करना शुरू कर रहे हैं। सो अगेन DOGE कॉइन के लिए बहुत ही बड़ी न्यूज है और मैं हमेशा से कह रहा हूँ ये टोकन बहुत अंडर वैल्यूड है। एक डॉलर्स बहुत इजीली, बहुत इजीली, तो मतलब यहाँ से फाइव एक्स ही इजीली आपको रिटर्न वापस करेगा, ओके। नेक्स्ट बड़ी न्यूज वीचेन, हम लोग दो दिन से इस पे वीडियो बना रहे हैं। सो मेरे भाई उन्होंने अपना स्टेबल कॉइन जो है वो अनाउंस कर दिया है। सो ये भी बहुत बड़ी न्यूज है वीचेन के लिए। होपफुली ये वीचेन को एक अच्छा खासा पुश भी देगी ये न्यूज, ओके। अब इस सब के बाद वो altcoins जो न्यूज में तो नहीं है बट स्टिल बहुत अच्छा मूव दिखा रहे हैं, उनमें तुम देख सकते हो वी एल एक्स नया टोकन है, I am not sure क्या है, तो इसके बारे में जरूर देखेंगे। सीक्रेट लगातार दूसरे दिन आज भी दस परसेंट ऊपर है। एल्गोरैंड फाइनली मूव करना स्टार्ट कर रहा है एट परसेंट। फैंटम मेरे भाई जब से हम लोगों ने वीडियो बनाया है और एक सौ चौरानवे के ऊपर बाइंग जोन लगाया है तब से ये वहां आया नहीं है, बट स्टिल हमें फोमो नहीं करना है, मिस हुआ तो मिस हुआ, नहीं तो ये ऑटोमेटिकली वापस आएगा। सो थोड़ा patience, okay. Near protocol again अपने ऑल टाइम हाई के आसपास, तो यहाँ इस टोकन को लेने की बिल्कुल कोई सलाह नहीं है। एटम बहुत ही अच्छा मूव, ऑलमोस्ट थर्टी सेवन। इस टोकन में आप जो है ना आज थोड़ा प्रॉफिट ले सकते हो, दो या हंड्रेड डॉलर तक जाने वाला है, बट अगेन यार थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट जो है वो लेते रहना चाहिए।
ओके, दूसरा कर्व, इसमें भी आज मैंने तीस परसेंट प्रॉफिट्स ले लिए हैं, सो मैं आपको भी वही सजेस्ट करूंगा कि आप भी इसमें प्रॉफिट ले लो। बाकी टोकन्स जो आज रेड में है वो वही है यार जो थोड़े दिन पहले बहुत अच्छा खासा मूव दिखा रहे थे, Cardano ग्यारह डॉलर्स, बट ये टोकन एक डॉलर से शुरू हुआ था, अट्ठाईस डॉलर तक गया था, वहां से ग्यारह डॉलर तक आया, स्टिल ग्यारह एक्स ये टोकन ऊपर है। ओके, और अगेन ये अभी इसका जो है वो दस ग्यारह, ये एक बेस प्राइस बनता जा रहा है और ये बहुत जल्दी वापस अपने ऑल टाइम हाई को टेस्ट करेगा। सो यहाँ से अगेन तुम्हें थ्री एक्स गेन्स ये टोकन दे सकता है, तो अच्छा कॉइन है ये। मोनेरो बहुत जबरदस्त कॉइन है, ये भी तुम देखो पाँच सौ छह सौ के ऊपर वाला टोकन है, बट वही मैं कह रहा हूँ सिर्फ टू एक्स गेन्स के लिए यहाँ रिस्क मत लो। सुशी स्वैप एक अच्छा टोकन है जो तुम्हारे पोर्टफोलियो में होना चाहिए। इंजन कॉइन, मैटिक, हम लोगों ने जो टॉप पे प्रॉफिट्स लिए थे उसमें से तीस परसेंट आज मैं वापस इसमें री इन्वेस्ट कर दूंगा। ओके, तो अभी देखो क्या हुआ, मेरे पास जो मैटिक के टोकन्स है ना उसका क्वांटिटी बढ़ जाएगा क्योंकि हम लोगों ने टॉप पे बेचा और अभी बॉटम पे वापस बाय कर रहे हैं। सो नाइस, मतलब देखो ये सब अगर तुम मिस कर रहे हो ना इंफॉर्मेशन तो मेरे भाई ऐसी गलती मत करो। करना क्या है, एक सब्सक्राइब करना है चैनल को और एक पंद्रह मिनट का वीडियो देखना है, और उससे अगर तुम्हारा पैसा बन रहा है तो तुम्हें क्या दिक्कत है, right. So make sure do that यार, ये सब मिस मत करो, ये लॉसेस मत लो। इनफैक्ट ये जो स्मार्ट ट्रेडिंग है वो डेफिनेटली करो। ओके, सो मैटिक री इन्वेस्ट करेंगे जिससे क्वांटिटी बढ़ जाएगा। थीटा अगेन मैं बाय कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत अभी अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहा है और ये टोकन डेफिनेटली दस बारह डॉलर्स का वैल्यू रखता है। तो अभी देखो वहां से ये टोकन जो है बहुत नीचे है। ओके, लेकिन अब इन सब के बाद वो टोकन जो आज का alt coin of the day है Cardano, हमें उसके बारे में बात करनी है। ऐसा जरूरी नहीं है क्योंकि आप सब जानते हो उसके बारे में, लेकिन उसमें नई न्यूज क्या है। एक तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू के क्या फंडामेंटल्स है वो प्रपोज कर दिए गए हैं जो Cardano को और स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं। आप देख सकते हैं ये उनके करंट जो भी सी I P process या जो भी उनका प्लान है, तो ये बहुत जबरदस्त। दूसरा तुम देखोगे ट्वेंटी ट्वेंटी वन में सबसे ज्यादा डेवलप्ड ये प्रोजेक्ट हुआ है, सो अगेन बहुत ही जबरदस्त न्यूज। तीसरा, सैमसंग एक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज कर रहा है क्लाइमेट चेंज एड्रेस करने के लिए। ओके, अब ये प्रोजेक्ट कौन सा है, तो अगर तुम जाके देखते हो तो इस प्रोजेक्ट का नाम है वेरी ट्री। ओके, और वेरी ट्री की अगर तुम वेबसाइट के ऊपर जाते हो तो ये वेरी ट्री की वेबसाइट है, और अगर तुम लास्ट में जाते हो तो मेरे भाई ये Cardano के ऊपर बना हुआ है, जो अगेन Cardano के लिए बहुत ही जबरदस्त न्यूज है।
दूसरा, चार्ल्स हॉकिंसन ने दो हज़ार बाईस का रोड मैप रख दिया है आगे। सो मेरे भाई ये प्रोजेक्ट बहुत बहुत स्ट्रांग है और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि चाहे अभी अगर मैं तुम्हें एक बार चार्ट दिखाऊं इसका, ओके, सब यही सोच रहे होंगे कि Cardano जो है वो कितना क्रैश हुआ है। तो अगर तुम थोड़ा इस चार्ट को छोटा करके देखते हो ना, ये डेली का चार्ट है, तो तुम डेली की जगह एक्चुअली वीकली पे चलते हैं। ओके, ये वीकली का चार्ट है, तो तुम देखो Cardano का चार्ट अगर तुम देखते हो तो तुम देखते हो यार ये तो बहुत बुरा है, ये कितना ज्यादा ये कॉइन जो है वो गिर चुका है। ओके, तो हम लोग सिर्फ एक साल पीछे चलते हैं, अट्ठाईस दिसंबर अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से अगर आप अभी देखते हो, ओके, एक साल में इस टोकन ने जो है आपको ऑलमोस्ट एक हजार परसेंट रिटर्न, अभी भी एक हजार परसेंट ऊपर है ये टोकन। ओके, लेकिन यही अगर मैं टॉप से देखता हूं और देखता हूं कि कितना करेक्ट हुआ, तो मुश्किल से सिर्फ पचास या साठ परसेंट। तो जिस टोकन ने आपको एक हजार परसेंट के गेन्स दिए हैं उसके सामने साठ परसेंट क्या हुआ यार, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। और मैं वही आपको कह रहा हूँ, ये सिर्फ एक शुरुआत है। यहाँ से ये टोकन वापस जो है एक नया हाई बनाएगा जो ऑलमोस्ट चार डॉलर्स के आसपास रहेगा, थोड़ा वापस आके करेक्शन तीन डॉलर के आसपास, और फिर हमारा अल्टीमेट टारगेट टेन डॉलर्स ये टोकन आपको इस बुल रन में अचीव करके देगा। और आपको तब भी ये चार्ट जो है वो कुछ ऐसा ही दिखेगा और एक बहुत ही जबरदस्त पुश जो है वो इस टोकन में आने वाला है। तो मेरे भाई मैं वही कहूंगा, बेस्ट टोकन है, बेस्ट प्राइस है। अगर आप देखोगे तो ये हमारे सपोर्ट के ऊपर है, तो इससे बेस्ट आपको जो है वो बाइंग जोन नहीं मिलने वाला है। यहाँ बाय करो, नेक्स्ट हाई के लिए होल्ड करो जो रहेगा चार डॉलर्स के आसपास। ओके, तो चलिए बिटकॉइन जो है वो डेफिनेटली करेक्ट हो रहा है, बट डरो मत ये, क्योंकि ऐसा ही होने वाला है आने वाले कुछ दिनों तक, लेकिन बहुत जल्दी हम उसमें बहुत बड़ा मूव देखेंगे। अगेन उसके अलावा altcoins भी उसको फॉलो करेंगे तो सेम मूव आप उसमें भी देखने वाले हो। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और आपसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.